Hi everyone, welcome back to my channel Super Tips by Yami. आज का वीडियो मेरी नीच से थोड़ा सा अलग हटके है, क्योंकि इससे पहले मैंने इस टॉपिक पर वीडियो कभी नहीं बनाया है, बट मैं ये वीडियो बनाना चाहती थी उन लोगों की हेल्प करने के लिए जो लोग यूट्यूब पर वीडियो क्रिएटर हैं, फिर वो एडसेंस अकाउंट बनाते हैं और एडसेंस अकाउंट को बनाने के बाद उन्हें आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करना होता है। तो उससे जुड़े हुए बहुत कुछ सवाल हैं जिनको लेके कन्फ्यूजन रहता है। मेरे पास वो सवालों के जवाब हैं, इसलिए मैं आज ये वीडियो बना रही हूँ। तो अगर आप देखना चाहते हैं सो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि ये वीडियो बहुत काम आने वाली है आपके और I am definitely sure ये आपको बहुत हेल्प करेगी जो भी आपके मन में इस बात को लेके कन्फ्यूजन होगा आइडेंटिटी वेरिफिकेशन को लेके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जो गूगल एडसेंस में हम अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स या अपनी पर्सनल डिटेल्स जो हम फिल करते हैं और जो हम डॉक्यूमेंट्स लगाते हैं, तो अगर उनमें एड्रेस अगर डिफरेंट है तो वो वेरीफाई होगा या नहीं होगा। तो जो मेरे साथ हुआ था ना, उसी चीज़ से आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है, कि मैंने जो अपनी पर्सनल डिटेल्स थी तो अपने एडसेंस अकाउंट में डाली, ठीक है, जो अपना नाम था, जो मेरा एड्रेस था, जो मेरा करंट एड्रेस है और जो मेरा नाम था मैंने डाल दिया, ठीक है। फिर उसमें जो डॉक्यूमेंट्स लगाने होते हैं आपको आइडेंटिटी वेरीफाई करने के लिए, जैसे एक्सेप्ट आधार कार्ड आपको लगाना होता है, passport लगाना होता है, या फिर driving lisence लगाना होता है, या pan card लगाना होता है, या फिर voter id card लगाना होता है। वैसे तो मेरे पास सारे आईडी प्रूफ थे, लेकिन फिर भी मैंने सबसे पहले pan card लगाया। लेकिन pan card लगाने के बाद मेरा adsense verification नहीं हुआ और वो कैंसिल हो गया। कैंसिल क्यों हुआ वो मैं आपको बता देती हूँ। पहले मुझे भी नहीं पता था कि कैंसिल क्यों हुआ, बस उसमें ये लिखा आ रहा था कि आपका जो आइडेंटिटी है ना वो मिसमैच हो रहा है। तो मुझे भी ये टेंशन हो गई कि यार मिसमैच क्यों हो रहा है, सब कुछ तो ठीक ठीक है। तो जो मेरा pan card reject हुआ था और मेरा driving lisence एक्सेप्ट हो गया था, वो ऐसा क्यों हुआ उसका रीज़न जान लो। क्योंकि मेरा जो pan card था ना, pan card के ऊपर मेरा फुल नेम नहीं था, ठीक है, फुल नेम नहीं था मेरा। जो मैंने एडसेंस में अपनी पर्सनल डिटेल्स में जो मैंने अपनी डिटेल्स डाली थी उसमें जो मैंने फुल नेम लिखा था अपना, ठीक है, और मैंने अपना करंट एड्रेस डाला था। और मेरे pan card में क्या था, pan card में मेरा फुल नेम नहीं था, मेरा सिर्फ फर्स्ट नेम था, जिसकी वजह से वो मिसमैच हुआ। क्योंकि अगर मैंने अपना फुल नेम डाला है यामी सिंह, तो मेरे pan card में भी यामी सिंह होना ही चाहिए। अगर मैंने सिर्फ सरनेम नहीं है, सिंगल नाम लिखा है, फर्स्ट नाम लिखा है, तो वो मिसमैच हो जाता है और वो जिस वजह से वो कैंसिल हो गया था, ठीक है। फिर उसके बाद जब मैंने driving lisence लगाया था वो क्यों आ, ओके हो गया था, देखो आइडेंटिटी वेरीफाई करने में ना आपके एड्रेस से कोई भी लेना देना नहीं है, ये आपको मैं क्लियर करना चाहती हूँ, इनफैक्ट सबको मैं क्लियर करना चाहती हूँ। इसी वजह से यही मेरा मकसद था आज का वीडियो बनाने का कि आइडेंटिटी वेरिफिकेशन में आपका एड्रेस कहीं से भी मैटर नहीं करता। आपका आईडी प्रूफ्स आपके डिफरेंट एड्रेस के भी हो सकते हैं और आपका जो करंट एड्रेस वो भी अलग हो सकता है, ठीक है। इसलिए तो इसलिए गूगल एडसेंस जो होता है वो आपकी आइडेंटिटी वेरीफाई करता है कि आपका जो नाम है, जो आपने गूगल एडसेंस के पर्सनल डिटेल्स में जो आपने नाम दिया है, वही नाम आपके डॉक्यूमेंट्स में होना चाहिए, वो मैच होना चाहिए, तो आपका आइडेंटिटी वेरीफाई हो जाएगा। ठीक है, फिर मैंने driving lisence लगाया, उसमें मेरा वही नाम लिखा हुआ था, कंप्लीट नेम, जो मैंने कंप्लीट नेम अपना एडसेंस की डिटेल्स में डाला हुआ था, यामी सिंह, और उसमें भी यामी सिंह। ठीक है, तो वो मैच हो गया, तो, तो मेरा एडसेंस बहुत आसानी से वेरीफाई हो गया, जबकि मेरा driving lisence में एड्रेस मेरे पुराने वाले घर का था और अभी करंट एड्रेस मेरा डिफरेंट है। मैंने अभी जो एडसेंस में डाला हुआ है ना, वो मेरा करंट एड्रेस डाला है, है और जो मेरा डॉक्यूमेंट्स में है वो मेरे पुराने एड्रेस पे बने हुए हैं। कार्ड रिजेक्ट हुआ था ना, तो मैं बहुत ज़्यादा टेंशन में आ गई थी और मैंने बहुत सारे कई मतलब यूट्यूबर से कांटेक्ट किया और सबसे मैंने पूछा कि ऐसा ऐसा है, मेरा pan card reject हो गया है, तो क्या इस वजह से हुआ है कि, कि मैंने पुराने एड्रेस के डॉक्यूमेंट्स थे मेरे और मैं करंट एड्रेस मेरा अब दूसरा है, तो इस वजह से मतलब क्या मेरा वेरीफाई नहीं होगा? तो सबने बोला जी नहीं होगा, अगर अलग अलग एड्रेस पे है तो नहीं होगा। मतलब आर यू सीरियस कि आपको अगर कंफर्म नहीं है तो आप कैसे किसी को मतलब ऐसे बोल सकते हो कि नहीं होगा नहीं होगा? मतलब एक दो बंदों ने मुझे नहीं बोला कि नहीं होगा, वो यूट्यूबर्स ही थे, मैं नाम तो नहीं लेना चाहती, लेकिन नहीं होगा। लेकिन जब कहते हैं ना कि जब खुद एक्सपीरियंस करोगे आप तभी पता चलता है। मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है, मेरा जो driving lisence था वो पुराने एड्रेस पे था और जो मेरा pan card भी था वो भी पुराने एड्रेस पे था, लेकिन मेरा driving lisence पुराने एड्रेस पे था और मैंने गूगल एडसेंस में डाली हुई है अपने करंट एड्रेस, फिर भी वो वेरीफाई हो गया। क्यों? क्योंकि गूगल एडसेंस आइडेंटिटी वेरीफाई जो करता है वो सिर्फ आपके नाम से करता है और आपका उसमें फादर्स नेम, ठीक है, आपके नाम से करता है, लेकिन वो एड्रेस से नहीं करता। एड्रेस वेरीफाई होता है जब वो जब वो आइडेंटिटी वेरिफिकेशन होने के बाद जब आपके घर पे पिन आता है तो उससे एड्रेस वेरिफिकेशन होता है। ठीक है, आइडेंटिटी वेरीफाई सिर्फ आपके नाम से होता है कि आपने जो गूगल एडसेंस में जो अपना नाम डाला है वही नाम आपके डॉक्यूमेंट से मैच होना चाहिए, तो आपका आइडेंटिटी वेरिफिकेशन सक्सेसफुली वेरीफाइड हो जाएगा। ठीक है, तो ये बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होगा और मुझे भी था, जैसे कि मैंने आपको बताया, तो इसलिए ये वीडियो मैंने बनाई है। मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि अगर आप driving lisence लगा रहे हो ना, तो आपको दोनों साइड की फ़ोटोग्राफ लेनी होगी। अगर आपका कार्ड आगे और पीछे प्रिंटेड है तो आपको दोनों साइड की फ़ोटो लेनी होगी और उसका कोलाज बनाना होगा। कोलाज आपको ऐसे बनाना है कि दोनों साइड से ना, दोनों साइड की जब आप फ़ोटो लोगे तो कहीं से भी कॉर्नर्स कट नहीं होने चाहिए और बैकग्राउंड कहीं का इधर उधर फालतू का बैकग्राउंड नहीं आना चाहिए। बिल्कुल ऐसा बैकग्राउंड लेना है कि मतलब अगर एक्स्ट्रा बैकग्राउंड भी आ रहा है तो उसे कट कर दो। ठीक है, सिर्फ डीएल की आपकी फ़ोटो होनी चाहिए। ठीक है, और उसको आपको कोलाज बना के ना, कोलाज बना के आपको वहाँ पर गूगल एडसेंस में जाके अपने डॉक्यूमेंट्स को लगा देना है और आराम से आपका वेरीफाई हो जाएगा। ठीक है, और अगर आधार कार्ड बिल्कुल भी नहीं लगाते हैं गूगल एडसेंस में, आधार कार्ड वैलिड नहीं है, आधार कार्ड को छोड़ के driving lisence और voter id card, आपका passport और आपका pan card, यही चार डॉक्यूमेंट्स में से आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स आप लगा सकते हैं। उसकी फ़ोटो बिल्कुल क्लियर आनी चाहिए, ज़रा सा भी मतलब ऐसा ब्लरी वगैरह ना हो क्योंकि फिर रिजेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल क्लियर पिक्चर, कॉर्नर्स पूरे पूरे और बिल्कुल आपका नाम दिखना चाहिए उसमें, आपके फादर का नाम दिखना चाहिए उसमें, ठीक है। तो I think you understand what I mean. तो I hope कि आपको आज का वीडियो हेल्प करेगा और ये कन्फ्यूजन दूर करने में, क्योंकि मुझे भी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन था और बहुत सारे लोगों को होगा, I know जो भी वीडियो क्रिएटर हैं सभी को ये कन्फ्यूजन होता ही है, खासकर आइडेंटिटी वेरिफिकेशन को लेके। तो गाइज I hope कि आपकी यूट्यूब जर्नी में ये वीडियो आपको ज़रूर हेल्प करेगी और अगर इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव और यूज़फुल वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.